अगर हम वृश्चिक राशि को लेकर के इस महीने में बात करेंगे सो हम कहेंगे कि आपको प्राप्त होने वाली है एक प्रॉपर्टी, आपको प्राप्त होने वाला है आपके सपनों का घर जिसको आप चाहते थे या चाहती थी, लेकिन आपका ट्रांसफर होने वाला है। आपको जहां आप रहते हैं वहां से आपको दूर जाना पड़े, इस प्रकार की परिस्थिति है। कुछ अपनों से दूर जाना पड़े और कुछ अपने जिनको आप प्रेम करते हैं या करती हैं या जिनको हृदय से बहुत मानते हैं वो आपको छोड़ करके जाएं या वो कहीं और मूव ऑन हो, इस प्रकार की भी परिस्थिति आपके इस कंडीशन के अंतर्गत इस rashifal में दिखती है। ओवरऑल वृश्चिक राशि कैसी रहेगी? ओवरऑल बड़ी शानदार दिख रही है। बड़ी शानदार इसलिए कहूंगा कि आपके राशि स्वामी दशम भाव में जाकर के गोचर करेंगे, सूर्य की राशि में जाकर के गोचर करेंगे, सरकारी नौकरी प्राप्त हो, रुका हुआ कार्य आपको आपका बने, राजनैतिक क्षेत्र में आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो, इस प्रकार की परिस्थिति दिख रही है। इस बार रुचक नामक एक महत्वपूर्ण योग अगर आपकी राशि में देखा जाए तो बन रहा है और ये योग आपको जीवन में बनाने वाला होगा, आपके जीवन को परिवर्तित करने वाला होगा। लेकिन अब आइए चर्चा करते हैं विस्तार से इस राशि पर। जो मैंने कहा, अगर आपकी राशि वृश्चिक है और आपका जो नाम अक्षर है वो तो से आता है, ता और ओ, तो जो है वो विशाखा नक्षत्र के अंतिम चरण में आता है, जिसके स्वामी हैं बृहस्पति। उसके अगर आपका वृश्चिक राशि में नाम आता है और तो अक्षर से नाम आता है, सो आपको प्रॉपर्टी का लाभ इस माह में प्राप्त हो, इस प्रकार की परिस्थिति है। लेकिन शेयर मार्केट इत्यादि में हानि होगी, जुआ लॉटरी सट्टा में हानि होगी, इस बात की भी ध्यान आपको रखने की आवश्यकता है। कुछ शत्रु आपको नौकरी में बदनामी करवाने का प्रयास करेंगे, इंटरनल पॉलिटिक्स खेल करके आपको नुकसान पहुंचाने का प्रयास करेंगे, ये आपको ध्यान रखना है। अब हम चलेंगे वृश्चिक राशि के जो अनुराधा नक्षत्र की जातक जातिका हैं, जिनका नाम अक्षर है ना नी नू ने, ना नी नू ने, ये वृश्चिक राशि के अंतर्गत आता है और शनि इस राशि के स्वामी हैं, शनि इस नक्षत्र के स्वामी हैं, क्षमा चाहूंगा। सो अगर आपकी वृश्चिक राशि है और जो नाम अक्षर मैंने लिया है इससे आपका नक्षत्र बनता है, सो आप जाने वाले हैं विदेश। इस महीने आप जाने वाले हैं विदेश। विदेश से संबंधित आपका जो कार्य है वो निश्चित रूप से बनने वाला है। लेकिन किसी को जिनको आप बहुत हृदय से मानते थे या मानती थी, वो आपसे दूर जाएं, इस प्रकार की परिस्थिति भी आपकी राशि के अंतर्गत पूरी तरह से नजर आती है। बट मिलने वाली है आपको एक प्रॉपर्टी, ये भी ध्यान रखिए, मिलने वाली है आपको एक प्रॉपर्टी, होने वाली है बहुत सारी यात्राएं। तो चलिए, ये एक आनंददायक समय है आपके लिए अगर देखा जाए। साथ में अगर हम बात करते हैं एक आनंददायक समय है। बट अगर और हम बात करते हैं कि आपका जन्म नक्षत्र है, वृश्चिक राशि के अंतर्गत ज्येष्ठा नक्षत्र है जिसके स्वामी बुध हैं, आपका नाम अक्षर अगर स्टार्ट होता है नो या ई यू, नो या ई यू, अगर इस अक्षर से आपका नाम स्टार्ट होता है सो आप वृश्चिक राशि के जातक जातिका हैं, ज्येष्ठा नक्षत्र आपका है, आपके ऊपर बुध का पूरी तरह से प्रभाव है। सो इस महीने आपको सावधान रहना है। तारीख आठ तक, आठ तारीख तक आपको आर्थिक नुकसान का सामना करना पड़े, चोट और दुर्घटना जैसी परिस्थिति हो, इसका संयोग नजर आ रहा है। सो आपको बहुत सावधान रहने की आवश्यकता इस महीने में दिख रही है। साथ में अगर हम बात करें, अगर साथ में परिस्थितियों की बात करें, आठ तारीख के बाद अपार धन का लाभ होने वाला है, शेयर मार्केट में सफलता प्राप्त होने वाली है, बिगड़े हुए कार्य आपके बनने वाले हैं और प्रॉपर्टी जैसे क्षेत्र से बहुत लाभ आपको प्राप्त होने वाला है। प्रेमी प्रेमिका से आपकी मुलाकात होने वाली है। तो अगर हम वृश्चिक राशि को लेकर के बात करते हैं तो कंडीशन इस महीने बहुत सारी अच्छी दिख रही है, कुछ परिस्थितियों को लेकर के कंडीशन प्रतिकूल दिख रही है। लेकिन मैंने हमेशा एक बात कहा है, ये मत सोच लीजिए कि एक राशि के सभी लोगों के साथ एक जैसी घटनाएं घटित होती हैं, कई अलग-अलग लोगों के साथ अलग-अलग प्रकार की घटनाएं भी घटित होती हैं। तो परमात्मा कृपा करें आपका जीवन सुखमय हो, ये मेरी शुभकामना आपके लिए जरूर है इस कार्यक्रम के अंतर्गत। बाकी रात को 12 बजे और रात को 9 बजे और दोपहर को 12 बजे प्रतिदिन लाइव आता हूं, आप मेरे साथ लाइव जुड़ सकते हैं। जो भी आपके प्रश्न हैं वो इस कार्यक्रम में पूछ सकते हैं। इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।